दोस्तों नमस्कार, Hindikunj में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं जनभाषा के रूप में हिंदी का महत्व क्या है। जनभाषा के रूप में हिंदी का सांस्कृतिक आधार, पारंपरिक अधिकार व ऐतिहासिक महत्व क्या रहा है, इस विषय पर आज हम लोग बात करने चल रहे हैं। यदि आप Hindikunj चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो यूट्यूब पर Hindikunj चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा साहित्य के उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। तो शुरुआत करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भाषा अभिव्यक्ति का माध्यम है। विकास प्रक्रिया में जब मनुष्य का समाज बना और समाज व्यवस्था बनी, तब व्यवहार व्यवस्था के संचालन के लिए हमें एक भाषा की आवश्यकता महसूस हुई। विभिन्न क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के बीच बोली जाने वाली एक भाषा के विविध रूपों के बीच एक मानक स्वरूप निर्धारित किया गया है। यही मानक भाषा सरकारी कामकाज एवं भूभाग विशेष में बसने वाले लोगों की अभिव्यक्ति का माध्यम बनती है। भाषा किसी भी राष्ट्र की पहचान और जुबान होती है। राष्ट्रभाषा के बिना देश गूंगा होता है। हिंदी हमारे देश की राष्ट्रभाषा व राजभाषा है, पर उससे भी पहले वो जनभाषा है। हिंदी भारत के अधिकांश जन के दैनिक प्रयोग की भाषा है। हिंदी प्रदेशों में भी टूटी फूटी सही हिंदी बोलकर ही हम अपना काम चला लेते हैं। संपूर्ण भारत के निवासी से बोल और समझ सकते हैं, इसीलिए इसे जनभाषा का दर्जा भी हासिल है। अब हम लोग बात करेंगे कि हिंदी का जनभाषा के रूप में क्या महत्व है। तो हिंदी भाषा का सांस्कृतिक आधार क्या है कि किसी भी राष्ट्र का उत्थान पतन उसकी संस्कृति के उत्थान पतन से गहरा जुड़ा हुआ होता है। संस्कृति का अवसान उस राष्ट्र की भाषा के अवसान के कारण होता है। हिंदी के पास जनभाषा होने का सांस्कृतिक आधार है। राष्ट्र की मिट्टी की गंध उसकी संस्कृति में समाहित होती है। सभ्यता संस्कृति के संस्कार और आचार व्यवहार से बनती है। इस विशाल देश की सांस्कृतिक विरासत को अभिव्यक्ति देने की क्षमता सिर्फ हिंदी में है। नए शब्द गढ़ने और नए शब्दों को आत्मसात करने की क्षमता है। यह विशेषता भारतीय संस्कृति की भी है कि उसमें नए को स्वीकार करने का गुण है। अतः संस्कृति और हिंदी भाषा दोनों जीवंत है और जीवंतता जनभाषा का आधार, इसलिए संस्कृति के निर्वहन और विस्तार जनभाषा हिंदी का विशेष महत्व है। हर भाषा का अपना एक इतिहास होता है। अपने ऐतिहासिकता में हिंदी ने अपना मानक स्वरूप निर्मित करते हुए इस महादेश की संस्कृति को अभिव्यक्त करने की क्षमता प्राप्त की है। इस ऐतिहासिक यात्रा में उसने समाज निर्माण, समाज पुनर्जागरण और समाज को मूल्य धारक बनाने का महत्वपूर्ण कार्य किया है। लगभग 1200 वर्षों के इतिहास में हिंदी ने इतिहास और परंपरा को संयोजित करते हुए भारतीय जन को पहचान दी है और अपने भारत देश को एक जुबान दी है। जब हम हिंदी में अपनी भाषा में बात करते हैं तो विश्व स्तर पर जुड़ते हुए भी हम अपने व्यक्तित्व की पहचान के साथ अभिव्यक्त होते हैं। हिंदी सिर्फ भाषा ही नहीं, हमारी परंपरा, हमारी रीति रिवाज, जीवन व्यवहार और अस्मिता का परिचय भी है।
जैसा कि महान लेखक श्री राम परिहार जी लिखते हैं कि सावन केवल चार वर्णों का मेल नहीं है, बल्कि इसका प्रयोग करते हुए एक विशेष महीना, वर्षा, पर्व, भाई बहन का प्यार, झूले, रिमझिम बूंदें, बादल, लहराती नदियां, हरी भरी वसुंधरा, कोयल, मोर, पपिया, फसल, सब कुछ जीवन संदर्भों के साथ प्रकट हो जाता है। इसलिए भारत की आत्मा को जानने के लिए जनभाषा हिंदी महत्वपूर्ण है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जनभाषा के रूप में आदिकाल से हिंदी महत्वपूर्ण रही है, क्योंकि हिंदी भाषा के माध्यम से ही संपूर्ण भारतवासी एकसूत्र में बनते रहे हैं और विचारों का आदान प्रदान करते रहे हैं और प्रादेशिक संस्कृति से हमें परिचित कराते रहे हैं। इसीलिए हिंदी जन जन की भाषा है और जनभाषा है। यह लेख हमें Hindikunj डॉट कॉम को डॉक्टर ममता मेहता द्वारा उपलब्ध कराया गया है, जिसके लिए हम उन, उनके प्रति बहुत बहुत आभारी हैं। तो इस प्रकार हम इस निबंध में या लेख में जान पाए कि जनभाषा के रूप में हिंदी का महत्व क्या है, हिंदी भाषा का सांस्कृतिक आधार क्या बनता है और ऐतिहासिक महत्व क्या रहा है। लगभग 1200 वर्षों के इतिहास में हिंदी ने इतिहास और परंपरा परंपरा को संयोजित करते हुए भारतीय जनमानस को एक पहचान दी है और हिंदी नाम की एक जुबान दी है। और हिंदी भाषा का पारंपरिक महत्व क्या रहा है और हिंदी भाषा के साथ किस तरह हमारी परंपराएं, रीति रिवाज, जीवन व्यवहार और अस्मिता का परिचायक बनी हुई है। तो सब सब चीज़ों के बारे में हम लोग बात हम लोगों ने बात किया है। यदि आपको ये लेख लिखित रूप में चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, जहां पर जाकर आप जनभाषा के रूप में हिंदी का महत्व लेख लिखित रूप में प्राप्त कर सकते हैं। आशा करता हूं कि वीडियो आप सभी के लिए उपयोगी सिद्ध होगा। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप Hindikunj चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो यूट्यूब पर Hindikunj चैनल को Subscribe कर लें ताकि आपको हिंदी भाषा साहित्य की उपयोगी जानकारी प्राप्त होती रहे। धन्यवाद।